तीन वर्ग, अध्याय छह। अर्थात हम अब तक पूर्व के पाँच अध्याय पढ़ने के बाद, उसका अध्ययन करने के बाद हम छठवें अध्याय पर आ रहे हैं, जिसका शीर्षक है तीन वर्ग। वर्ग के क्या मायने हैं? किनका वर्ग? वर्गीकरण क्यों? वर्ग होता है एक तरीके से कहना चाहिए कैटेगरीज, तीन कैटेगरीज। और वर्गीकरण की ज़रूरत क्यों पड़ती है? किसी भी चीज़ को यदि हमको व्यवस्थित ढंग से देखना है, समझना है, रखना है, अध्ययन करना है, तो हम उसे कुछ खंडों में बांटते हैं। और खंडों में बांटकर फिर खंडवार उनका अध्ययन करते हैं या उनको उनको योजनाबद्ध करते हैं, उनको समाहित करते हैं, आदि आदि। यहाँ जो वर्ग शब्द का ताल्लुक है वह है समाज से। समाज के तीन वर्ग जिनका अध्ययन हम इस अध्याय में करने जा रहे हैं। दूसरे शब्दों में ये अध्याय समाज को समर्पित है और समाज के उन तीन वर्गों को समर्पित है मूल रूप से जो उस काल का इतिहास बनाते हैं। ये जो अध्याय है छठवां तो है, लेकिन तीसरे भाग का है और उसका शीर्षक है बदलती परंपराएँ। अर्थात ये अध्याय बदलती परंपराओं के अध्यायों के क्रम में एक ऐसा अध्याय है जो उस काल में जो कुछ बदल रहा था उसके बारे में बताती है, विशेषकर समाज में, सामाजिक व्यवस्था में, राजनैतिक व्यवस्था में भी निश्चित रूप से हम कुछ चीज़ जानेंगे। तो समाज का वर्गीकरण, उसका अध्ययन हम इस काल, इस अध्याय में कर रहे हैं। ये जो अध्याय है नौवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी तक का है। आठवीं शताब्दी तक के इतिहास को हम पूर्व में पढ़ चुके हैं। साम्राज्यों का इतिहास था, अरब उदय का इतिहास था, इस्लाम के उदय का इतिहास था और यूरोप में घटित घटनाओं का इतिहास था।
इस अध्याय में हम नौवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी के बीच की बदलती परंपराओं के क्रम में जो समाज के वर्ग थे उनका अध्ययन करेंगे। तो अगली बात जो इस अध्याय में महत्वपूर्ण है समझने की, वो ये हुई कि यह अध्याय किसी व्यक्ति विशेष का अध्याय नहीं है, किसी घटना का अध्याय नहीं है, किसी अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्याय नहीं है, जो कि इसके पूर्व में हुआ है। और सामान्यतया इतिहास को हम यही मानते हैं कि उसमें महत्वपूर्ण व्यक्ति, महत्वपूर्ण घटनाएँ, महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे, इनका सम्मिश्रण रहता है और पूरी, पूरा जो इतिहास है वो इनकी आसपास घूमता है, ये धुरी रहते हैं। इस अध्याय में आप किसी व्यक्ति विशेष का नाम नहीं सुनेंगे जो केंद्र बिंदु है। इस अध्याय में आप किसी विशिष्ट घटना का नाम नहीं सुनेंगे, किसी विशेष वर्ष के बारे में नहीं जानेंगे और कुछ अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम या कुछ मुद्दे ऐसे भी नहीं उठेंगे। क्यों? क्योंकि हम इस अध्याय में समाज को पढ़ रहे हैं। तो इस अध्याय में हम क्या सीखेंगे, लर्निंग आउटकम क्या होगा? पहला, नौवीं से सोलहवीं सदी का इतिहास, इस अध्याय का काल। दूसरा, मध्य एवं पश्चिमी यूरोप में घटित कुछ प्रमुख सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक परिवर्तनों के इतिहास को जानेंगे। तीसरा, यूरोप में संगठित राजनीतिक शक्ति के अभाव के काल का अध्ययन करेंगे, जो रोमन साम्राज्य के पतन के बाद होता है और जिसकी परिणति सामंतवादी व्यवस्था के रूप में होती है। चौथा, जर्मन समूह जिसमें फ्रैंक्स भी थे, उनके द्वारा विभिन्न क्षेत्रों में जाने का इतिहास, उनके द्वारा अपने पंख फैलाने का इतिहास, जिसमें इटली, स्पेन, फ्रांस आदि क्षेत्र शामिल हैं। और पांचवा, केंद्रीय राजनीतिक सत्ता के अभाव के परिणाम स्वरूप भूमि पर नियंत्रण का संघर्ष, और भूमि जो है वो राजनीतिक सत्ता का केंद्र बनती है, सामंतों के बीच में झगड़े का। अध्याय की शुरुआत पृष्ठभूमि से होगी और जो दूसरे बिंदु इसमें छुए जाएंगे उनमें सामंतवाद का परिचय, इसका उदय कैसे हुआ और सामंतवाद की समाप्ति कैसे हुई। फिर इसके बाद फ्रांस और इंग्लैंड के आपसी संबंधों पर आप समझेंगे। तीन वर्गों का उदय और उसके बाद तीनों वर्गों के सामाजिक एवं आर्थिक संबंधों को प्रभावित करने वाले कारकों को जानेंगे, जिनमें पर्यावरण है, भूमि उपयोग है और कृषि प्रौद्योगिकी है। इसके बाद चौथा वर्ग, उसके बारे में जानेंगे जिसमें नए नगर और उनके निवासी हैं। सातवां बिंदु, चौदहवीं सदी का संकट, अर्थात आर्थिक प्रगति का धीमापन, उसके कारक। आठवां बिंदु रहेगा सामाजिक असंतोष और अंतिम रहेगा राजनीतिक परिवर्तन। उस राजनीतिक परिवर्तन में हम जानेंगे कि कैसे नए राज्यों का, राष्ट्रों का उदय होता है और उन उन राष्ट्रों के उदय के पीछे कौन-कौन से वे महान शासक थे जिन्होंने यूरोप को आधुनिकीकरण की दिशा में ले जाने में सर्वप्रथम प्रयास किए, सफल प्रयास किए। दूसरे शब्दों में कहने का तात्पर्य यह है कि यह अध्याय मूलतः समाज को केंद्र में लेकर लिखा गया है और इसके पीछे ये सोच है जिसमें बहुत से इतिहासकार शामिल हैं, जिसमें एक मिस्टर ब्लोच भी थे, B L O C H. इनका कहना था इतिहास जो है वो हम विशिष्ट व्यक्तियों, घटनाओं या अंतर्राष्ट्रीय चीज़ों से नहीं बना है। इतिहास तो वास्तव में मानव, मानवीय दृष्टि को केंद्र में रख के लिखा जाता है और इस काल में हम इसी मानवीय बिंदु को लेकर, मानव समाज को लेकर हम इतिहास का अध्ययन करेंगे। ये इस काल की खास बात है, इस अध्याय की खास बात है। दूसरे शब्दों में नौवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी का जो काल था, उस काल में मूल रूप से जो इतिहास घूमता है वह समाज के इर्द गिर्द घूमता है। यूरोप में जो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक बदलाव आते हैं उनका हम अध्ययन करेंगे। बदलाव, उस बदलाव में कुछ लोगों की भूमिका रही होगी, उसका जिक्र होगा, पर वे लोग केंद्र में नहीं रहेंगे अध्ययन के। इस अध्याय को जानने से पहले, इस पर बढ़ने से पहले थोड़ा हम पीछे की ओर जाएं, इसकी पृष्ठभूमि जानें। देखिए, यह अध्याय नौवीं सदी से है। हमने पिछले अध्याय में पढ़ा यायावर जाति और उसके पहले भी हमने पढ़ा इस्लाम धर्म का उदय आदि। यदि हम इस्लाम धर्म की बात करें तो इसकी शुरुआत होती है सातवीं शताब्दी में और नौवीं शताब्दी आते आते इसका विस्तार हो जाता है। और जब विस्तार होता है तो एक साम्राज्यवादी प्रवृत्ति भी आती है और ये लोग कई क्षेत्रों पर कब्जा करते हैं। अब जब कब्जा करते हैं तो ये कुछ अन्य साम्राज्य की कीमत पर, अर्थात कुछ अन्य साम्राज्य के क्षेत्रों को तोड़कर उसे अपने में मिलाते हैं और इस प्रकार एक अरब साम्राज्य का उदय होता है।
इस घटनाक्रम में बहुत से युद्ध हुए और जो सीमाएँ हैं उस काल में देशों की वो बार बार बदली। नए साम्राज्यों के उदय और पुराने साम्राज्यों के विघटन के परिणाम स्वरूप, जिसमें रोमन साम्राज्य था, बाइजेंटाइन साम्राज्य था, सासानी साम्राज्य था, ईरान का साम्राज्य था, आदि आदि। इसके नक्शे को आप देखिए, नौवीं शताब्दी के पूर्व का नक्शा यूरोप का किस तरह का था, किस तरह के साम्राज्य थे। हम इस नक्शे के मद्देनजर हम आगे बढ़ेंगे और बदलते हुए घटनाक्रम के परिप्रेक्ष्य में जो समाज में बदलाव आए उनका अध्ययन करेंगे। एक चीज यहाँ समझने के लायक है या आपको ध्यान में रखना होगा, जब साम्राज्यों का विघटन होता है, नए साम्राज्यों का उदय होता है, तो क्षेत्र, विभिन्न क्षेत्र जो हैं वो नए साम्राज्यों में जुड़ते हैं या नए साम्राज्य के कुछ क्षेत्र टूटकर बाद में एक तीसरे साम्राज्य में जाते हैं। ये जो अद ये जो उठा पटक मचती है साम्राज्यों की सीमाओं के बदलाव की, उससे समाज बहुत प्रभावित होता है निश्चित रूप से, क्योंकि एक साम्राज्य के जो नागरिक हैं, नागरिक शब्द उस समय के लिए उचित नहीं होगा, एक साम्राज्य के रहने वाले लोग दूसरे साम्राज्य के लोगों से जब जुड़ते हैं तो वह नई परंपराओं को जन्म देता है, कुछ नए विचारों को जन्म देता है, कुछ नई आदतों को जन्म देता है। मुस्लिम लोग भारत आते हैं और वास्तव में उनका जो स्थायी रूप से आना जो होता है वो समझ लीजिए सल्तनत काल से होता है, बारहवीं शताब्दी से। और उसके बाद उनके साथ जो बहुत सारे सैनिक आते हैं वो भारतीय सैनिकों के साथ रहते हैं। दोनों की भाषाएँ, दोनों का रहन सहन, दोनों की जीवन शैली एक दूसरे को प्रभावित करती है। इनकी आदतों को कुछ वो लोग ग्रहण करते हैं, इनकी भाषा से जुड़े हुए शब्दों को वो लोग ग्रहण करते हैं, और ऐसा ही इधर से भी होता है। दोनों तरफ से प्रवाह होता है और इस दोनों तरफ के होने वाले प्रवाह के परिणाम स्वरूप एक नई चीज़ जन्म लेती है, एक नया मिश्रण जन्म लेता है। उर्दू भाषा जो है वो वास्तव में देखा जाए तो हिंदी और फारसी भाषा का एक मिश्रण है। ये सैनिक जो थे वो फारसी भाषा बोलते थे।
और हिंदू लोग सैनिक, हिंदू सैनिक जो उनके साथ रहते थे वो अपनी भाषा बोलते थे। फारसी और हिंदी भाषा के जन्म से एक नई भाषा का जन्म हुआ उर्दू, जो दोनों के लिए एक तरीके से संपर्क भाषा बनी और सरल भाषा बनी। ये नई परंपरा आई। हम इसी तरह की नई परंपराओं का अध्ययन हम यूरोप के संदर्भ में करेंगे और वह नौवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी के बीच। इस काल में जैसा आपने नक्शा देखा, मैप आठवीं शताब्दी का, और उसके विघटन को समझने की कोशिश यदि करें तो आप देखेंगे कि रोमन साम्राज्य जब टूटता है तो पूर्वी और मध्य यूरोप में काफ़ी बदलाव आता है। कौन से यूरोप में? पूर्वी और मध्य यूरोप में। कई जर्मन मूल के जो लोग थे, आप देखिए इस नक्शे में फ्रांस है, इंग्लैंड है, जर्मनी दिख रहा है, उसके नीचे इटाली है, स्पेन और पुर्तगाल। मूल रूप से इस अध्याय में इस क्षेत्र में होने वाले बदलाव का अध्ययन होगा, इसलिए आपको ये नक्शे को अच्छी तरह समझ लेना जरूरी है। फ्रांस से लगा हुआ उसके बाजू में वो क्षेत्र है जो बाद में जर्मनी बना, और जर्मनी की सीमाएँ देखें उस समय की, जर्मनी उस समय एक राष्ट्र नहीं था, बल्कि जर्मन भाषाई लोगों का एक तरीके से पाँच सौ छः सौ छोटे छोटे राज्यों का एक आ, एक क्षेत्र था। फ्रांस को आपने देखा, उसकी सीमा जर्मनी से लगी हुई है, उसके ठीक नीचे इटाली है और ऊपर इंग्लैंड है। पूर्वी और मध्य यूरोप के कई जर्मन मूल के लोग जो जर्मनी में रहते थे, उस क्षेत्र में रहते थे जो बाद में जर्मनी कहलाया, वे लोग यहाँ वहाँ चारों दिशाओं में जाते हैं जब रोमन एम्पायर टूटता है तो, और उसके बाद विभिन्न क्षेत्रों में बसते हैं, विभिन्न क्षेत्रों पर कब्जा करते हैं। अर्थात ये वो काल है जब हम जर्मन प्रजाति के लोगों का एक तरीके से प्रादुर्भाव देखते हैं, उदय देखते हैं। समय आते आते जर्मन समूहों ने इटली पे कब्जा किया, स्पेन पे कब्जा किया और फ्रांस के क्षेत्र में भी कब्जा किया। फ्रांस जो है, आपको बता दूं यहीं पर, आगे इसका जिक्र और आएगा, फ्रांस नाम जो है वो तो बहुत बाद में पड़ा।
मूल रूप से फ्रांस का नाम था Gaul G A U L Gaul. वहाँ के लोगों की भाषा में गॉल फ्रांस का था। जब जर्मन लोग अपने क्षेत्र से दूसरे क्षेत्रों में जाने लगे साम्राज्य बनाने की नीति के तहत, अपना अपना क्षेत्र बनाने की नीति के तहत, तो जर्मन प्रजाति एक थी फ्रैंको। फ्रैंको प्रजाति के लोगों ने काफ़ी बड़ी संख्या में मूल जर्मन क्षेत्र से बाहर निकलकर अन्य जर्मन क्षेत्रों, अन्य क्षेत्रों पर कब्जा किया। उसी कब्जे के तहत उन्होंने गॉल पर कब्जा किया और गॉल में जब फ्रैंको प्रजाति के लोगों का एक तरीके से दबदबा बढ़ते गया बढ़ते गया और वहाँ वहाँ के वहाँ उन्होंने पूरी तरफ गॉल को जब अपने कब्जे में कर लिया तो उसका नाम बदलकर उन्होंने फ्रांस रखा। ये नामकरण के बदलाव की घटना इन्हीं काल की है जिसका हम अध्ययन करने जा रहे हैं। संगठित राजनीतिक बल की इस काल में हम कमी देखते हैं, क्योंकि साम्राज्यों का विघटन हो रहा था, नए नए एस्पिरेंट्स, नए नए उम्मीदवार सामने आ रहे थे जो टूटते हुए साम्राज्य में ज़्यादा से ज़्यादा अपना दबदबा बनाने का प्रयास कर रहे थे और उसके कारण अनेकों युद्ध हुए। युद्ध के कारण बहुत सारी घटनाएँ होती हैं, बहुत सारे परिवर्तन होते हैं, क्योंकि युद्ध में हजारों सैनिक जाते हैं, वो सैनिक कौन थे? युद्ध में सीमाएँ बदलती हैं, उसके परिणाम क्या हुए? ये सब जो है वो बदलाव का हिस्सा बनी। तो चूँकि उस काल में संगठित राजनीतिक बल नहीं था, ऑर्गेनाइज्ड पॉलिटिकल स्ट्रक्चर नहीं था, तो छोटे छोटे युद्ध बहुत होते रहे। और ये युद्ध किस लिए थे? अपने अपने जमीन के लिए। और जमीन की रक्षा के लिए संसाधन जुटाना बहुत जरूरी हो गया। यदि जमीन ही सब कुछ थी उस काल में, जो सच्चाई है, तो जमीन की रक्षा करना बहुत महत्वपूर्ण हो गया। ये जो छोटे छोटे सारे युद्ध हुए, ये सब जमीन के लिए हुए। अब जमीन से जुड़े, रक्षा से जुड़े संसाधनों का अर्थ क्या हुआ? उसके लिए सैनिकों की जरूरत, घुड़सवारों की जरूरत, हथियारों की जरूरत, धन की जरूरत आदि आदि। ऐसे संसाधन जुटाना अब बहुत जरूरी हो गया। जो भी मुखिया था, अपने अपने क्षेत्र में जो भी मुखिया बनना चाह रहा था, वे सब प्रयासरत थे कि वे सैनिक जुटाएं, घुड़सवार जुटाएं और आवश्यक भोजन और ये सब की जो एक भंडार है उसे बनाएं, क्योंकि ये सब युद्ध के समय बहुत काम आती है।
इस प्रकार हम देखते हैं कि इस काल में, अर्थात नौवीं से सोलहवीं सदी का काल जो है, वह एक तरीके से सामाजिक ढांचे में जो केंद्र बिंदु था, वह था भूमि। पूरी जो घटनाएँ थी, वो भूमि के आसपास घूमती हैं। हर घटना के पीछे भूमि, ज़मीन का मुद्दा जुड़ा हुआ था और इस प्रकार ज़मीन केंद्र बिंदु रहा इस काल का। तो नौवीं से सोलहवीं शताब्दी के काल के पहली बदलाव या पहला जो परिवर्तन हम देखते हैं पृष्ठभूमि में, वह है रोमन एम्पायर का टूटना और उसके बदले बदले नए नए क्षेत्रों का आना। उसके बाद हम देखते हैं फ्रैंको, जो जर्मन प्रजाति थी, उसका विस्तार और उसके परिणाम स्वरूप होने वाले परिवर्तन। उसके बाद हम देखते हैं कि लगातार छोटे छोटे क्षेत्रीय युद्धों में वृद्धि। अगला बिंदु जो हम देखते हैं वह है ज़मीन केंद्र बिंदु पर और ज़मीन को बचाने के लिए आवश्यक संसाधनों को जुटाने का प्रयास। इस प्रयास में भी बहुत से युद्ध हुए। और इस प्रकार पांचवा बिंदु, ज़मीन केंद्र। छठवीं बात जो इस काल की थी वो ये थी कि इस काल के समाज में जर्मन रीति रिवाज का प्रादुर्भाव था और शाही रोमन परंपराएँ ज़्यादा थीं। रोमन साम्राज्य यद्यपि विघटित हो गया, पर उसकी जड़ें इतनी पक्की थीं कि उसकी परंपराएँ जो थी, शाही परंपराएँ, दरबार से जिसका संबंध था, राजा से जिसका संबंध था, वे परंपराएँ जारी रही। ये इस काल की बहुत बड़ी विशेषता है। इन विशेषताओं को हमें ध्यान में रखना होगा जब हम आगे अध्ययन करेंगे। रोमन साम्राज्य के शाही रोमन परंपराओं की यदि बात करें तो इसका मतलब यह हुआ ईसाई धर्म, जो रोमन साम्राज्य का मूल धर्म का राजकीय धर्म था, वो रोम के पतन के बाद भी बना रहा। रोम विघटित होता है, पर उसके विघटन से उसके धर्म पर कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ता, बल्कि उनका जो धर्म था, ईसाई धर्म, जो राजकीय धर्म था, वह और बढ़ता है। धीरे धीरे मध्य और उत्तरी यूरोप में फैल जाता है ईसाई धर्म। एक ओर इस्लाम का प्रादुर्भाव हो रहा था, वहीं दूसरी ओर ईसाई धर्म भी अपने पैर पसार रहा था।
यूरोप में जो चर्च है, जो जिसका संबंध धर्म से है, ईसाई धर्म से है, चर्च यानी ईसाई धर्म का वह केंद्र जहाँ सारी धार्मिक क्रियाएँ और एक समय के बाद राजनीतिक गतिविधियों का भी केंद्र बना। तो चर्च राजनीतिक शक्ति और भूमि धारक बन गया। मैंने बताया आपको कि केंद्र पर सब भूमि थी। इस काल के अध्ययन में केंद्र में भूमि है। इस भूमि के धारक कौन थे? मूल रूप से चर्च था। तो चर्च कितना शक्तिशाली रहा होगा इसकी आप कल्पना कर सकते हो। धर्म का कितना ज़्यादा बोलबाला रहा होगा इसको आप सोच सकते हो। और इस प्रकार ये चर्च जो थे, जैसे भारत के संदर्भ में यदि देखें तो प्राचीन काल में मंदिर जो होते थे वो भारत के मंदिर एक तरीके से सभी तरह की शक्ति का केंद्र थे। राजा भी मंदिरों में जाकर पूजता था, पूजा करता था, क्योंकि मंदिर केंद्र हुआ करते थे। मार्केट प्लेस भी था, शिक्षा का केंद्र भी था, मनोरंजन का केंद्र भी था। इसी प्रकार मध्य और उत्तरी यूरोप में ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार के साथ चर्च जो है वह अब राजनैतिक शक्ति भी बनता है और भूमि धारक भी बनता है। दूसरे शब्दों में जिसके पास भूमि थी उसके पास राजनीतिक शक्ति भी होती है। एक नज़र इस नक्शे में पुनः डालें फिर से। देखिए, फ्रांस गॉल लिखा हुआ है और उसकी सीमाएँ देखेंगे तो इसकी सीमाओं में समुद्र भी हैं, बहुत सारी अंदर पहाड़ियाँ थीं, बड़ी बड़ी नदियाँ भी हैं और प्लेन मैदान भी हैं और मौसम भी बड़ा अच्छा। कुल मिला के फ्रांस भौगोलिक दृष्टि से अपने स्वयं तई एक पूरा देश था। इसके बाजू में पेरिस जहाँ लिखा हुआ है उसकी सीमाएँ जर्मन राज्य को जाती हैं और जर्मन राज्य को आप देखें तो जर्मन राज्य नीचे तक लगभग जहाँ सिसिली लिखा हुआ है वहाँ तक फैला हुआ रहता है। वेना, ऑस्ट्रिया, एड्रियाटिक सी के पास इटली, ये इतना लंबा क्षेत्र जर्मन राज्य से प्रभावित क्षेत्र था। इसके बाद स्पेन देखिए, मैड्रिड और पुर्तगाल देखिए, और उत्तर में आपको थोड़ा याद रखना होगा कि इंग्लैंड दिखाई दे रहा है और उसके ऊपर स्कॉटलैंड दिख रहा है। इसी काल में इंग्लैंड स्कॉटलैंड पे कब्जा करता है और उसे अपना क्षेत्र बनाता है। तो इस नक्शे को ख्याल में रखते हुए अब हम आगे का अध्ययन करेंगे।
समाज के तीन वर्ग जो इस अध्याय का केंद्र बिंदु है, इससे जो हमारा अभिप्राय है या हमारे कहने का मकसद है, वह समाज की उन तीन श्रेणियों से है जिन्हें ईसाई पादरी, किसान भूमिधारक, अभिजात वर्ग। तीनों श्रेणियाँ कई सदी तक यूरोप के इतिहास को गढ़ने में, यूरोप के इतिहास को बनाए मैंने, बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। ईसाई पादरी, भूमिधारक अभिजात वर्ग और किसान। यूरोपीय इतिहासकारों की बात करें तो उन्होंने कई क्षेत्रों के इतिहासों, यहाँ तक कि सभी गाँव के इतिहास पर काम किया। और ऐसा इसलिए क्योंकि भूस्वामित्व के दस्तावेज़ और अन्य डॉक्यूमेंट्स हमें उस इतिहास, उस क्षेत्र के इतिहास के बारे में बहुत गहन जानकारियाँ देते हैं। अर्थात इन तीन वर्गों के अध्ययन में हमें कौन-कौन से स्रोतों की ज़रूरत पड़ती है और कौन-कौन से स्रोत उपलब्ध हैं जिनके आधार पर गांव-गांव के इतिहास को हमने एक साकार रूप, एक रूप दिया है और एक समग्र इतिहास बनाने में सफल हुए हैं। तो यदि हम स्रोतों की बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है भूस्वामित्व से संबंधित दस्तावेज़, डॉक्यूमेंट, ओनरशिप ऑफ़ लैंड से संबंधित डॉक्यूमेंट, जिसमें ज़मीन के मूल्य, कीमतें, मालिक का नाम, जिसने ज़मीन दी है उसका नाम, तारीख और अन्य विवरण है जो सामान्यतः एक ज़मीनी दस्तावेज़ में मिलते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। दूसरा, मूल्य और कानूनी मामले जैसे सभी दस्तावेज़। मूल्य और कानूनी मामलों की बात करें तो इसमें जिस कीमत पर ज़मीन का लेन देन हुआ है उसका विवरण रहेगा। इसके अलावा तीसरा, चर्च में, गिरजाघरों में मिलने वाले जन्म, मृत्यु और विवाह संबंधी डॉक्यूमेंट्स, जिसमें जन्म दर, गर्ल बॉय संबंधी जानकारियाँ, और इसके साथ ही विवाह संबंधी जानकारियों से प्राप्त हो जाती एक एक विवाह संबंधी जो एग्रीमेंट होता है, दस्तावेज़ होता है, ये बहुत तरह की जानकारियाँ दे सकता है, जो इतिहास की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो इस, इन डॉक्यूमेंट्स की मदद से परिवारों की जानकारी मिलती है, परिवारों के बीच में होते हुए संबंधों की जानकारी मिलती है, सामाजिक लैंडस्केप की जानकारी मिलती है। इसके साथ ही जनसंख्या की रचना की बेहतर समझ मिल पाती है। साथ ही चर्चों से प्राप्त जो दस्तावेज़ हैं, वे व्यापारिक संस्थानों के बारे में भी जानकारी देते हैं। ये कैसे? जो व्यापारिक संस्थान थे, वे बहुत बार चर्च में दान देते थे, या चर्च में अपनी उपस्थिति दर्ज कराते थे, या चर्च में प्रार्थना में विशिष्ट दिनों में जाते थे, जिसका रिकॉर्ड रहता था। और उस रिकॉर्ड के माध्यम से हम व्यापारिक संस्थानों के बारे में जानते हैं। किस चीज़ में व्यापार करते थे, कहाँ कहाँ से व्यापार होता था, किनके द्वारा व्यापार होता था, व्यापार कैसे होता था, ये जानकारी काफ़ी कुछ इस तरह के दस्तावेजों से मिल जाती। इसके साथ अन्य जो स्रोत हैं वे हैं गीत और कहानियाँ जो उस काल में अच्छी संख्या में लिखी गई हैं। गीत, कहानियाँ ये जो होती हैं हमेशा समाज का दर्पण कहलाती हैं, मिरर ऑफ द सोसाइटी, क्योंकि समाज में जो हो रहा है वही तो गीत के रूप में या कहानियों के रूप में निकल रहा है। कहानियाँ एक तरह की सच्चाइयाँ होती हैं उस समय के समाज की, तो इनके माध्यम से, इनके उपलब्धता से हमें काफ़ी कुछ जानकारी मिल जाती है, चाहे वो उत्सवों की जानकारी हो, सामुदायिक गतिविधियों की जानकारी हो, पारिवारिक जो कार्यक्रम होते हैं उनकी जानकारियाँ हों, सब कुछ उसमें मिलता था। इन सब चीज़ों का उपयोग इतिहासकार करता है और ऐसा करते हुए तत्कालीन आर्थिक और सामाजिक जीवन का, जनसंख्या वृद्धि का और बाद में हुए कृषक विद्रोहों का इसमें जिक्र मिलता है। ये सब के जिक्र के साथ साथ हम पाएँगे कि ये जो डॉक्यूमेंट हैं, जो स्रोत हैं उस काल के नौवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी के, इन स्रोतों के माध्यम से हमें बदलते हुए समाज का भी एक खाका मिलता है।
वो समाज जो प्रारंभ में कृषक, कृषि आधारित या भूमि आधारित समाज था, अब कैसे उसमें बदलाव होता है, इसकी झलक दिखाई देने लगती है इन डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से। कैसे तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं शताब्दी में धीरे धीरे सामंतवादी व्यवस्था से यूरोप निकलने लगता है। और ये सामंतवादी व्यवस्था से निकलने का घटनाक्रम ही हमें यूरोप के आधुनिक इतिहास की शुरुआत की झलक दे देता है। इसीलिए मैंने प्रारंभ में कहा था कि आधुनिक युग की आहट का ये एक तरीके से काल है। मध्यकाल की यदि हम बात करें तो मध्यकाल लगभग 900 1000 बीसी में समाप्त हो जाता है, नौ सौ एक हज़ार एडी में, और आधुनिक काल लगभग 1600-1700 में प्रारंभ होता है। तो ये जो बीच का काल है, यानी 1000 से लगभग 1500 तक का, ये काल ना मध्य है ना आधुनिक है, या बल्कि और कहना उचित होगा कि 900 से लेकर 1200 तक का काल भी मध्य में आता है। 1200 1300 से लेकर 1600 तक का जो पीरियड है, वह पीरियड जिससे हमें सामाजिक बदलाव महसूस होने लगता है, वह पीरियड एक संधि काल भी कहलाता है। संधि काल किनके बीच संधि? मध्यकाल और प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल के बीच की संधि, बीच का वो काल। इतिहासकार इन सब डॉक्यूमेंट्स की मदद से ही इस काल के इतिहास को बनाने में सफल हुए हैं और ये सब डॉक्यूमेंट बहुत आराम से उपलब्ध हैं। गांव-गांव में जहां सामंती व्यवस्था थी, उस काल में सामंती व्यवस्था के कारण इस तरह के दस्तावेजों का बड़े उचित तरीके से रख रखाव भी हुआ है और इसलिए हम इन सब में परिवर्तन, चाहे जीवन शैली में, चाहे सामाजिक व्यवस्था में, जनसंख्या में बदलाव, विद्रोह, इसको हम बड़ी अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। जब सामंती व्यवस्था में ह्रास आना शुरू होता है, उसका एक कारण होता है कृषकों द्वारा विद्रोह। क्यों ये विद्रोह हुए, इसका अध्ययन हम आगे करेंगे, लेकिन फिलहाल आप इतना समझ लें कि बहुत विद्रोह शुरू हुए। फ्रांस के एक विद्वान का मैंने जिक्र किया, ब्लॉच का, B L O C H, Marc Bloch. Marc Bloch वो व्यक्ति है जिसने इतिहास को मानवता, मानव के इतिहास के रूप में कहने पर जोर दिया।
सबसे पहले सामंतवाद पर काम इसी ने शुरू किया। अर्थात इस काल का सबसे पहला ऑथेंटिक इतिहास का काम ब्लॉक ने किया। मार्क ब्लॉच का जो काल है अठारह जन्म 1944 मृत्यु। 1944 अर्थात वो काल जब विश्व में हिटलर बहुत युद्ध के में विश्व को उलझा दिया था और चवालीस आते आते उसका, उसकी पराजय लगभग तय हो गई थी। उस पराजय के, संभावित पराजय के भय ने उसे एक तरीके से पागल कर दिया था। वह कुछ भी करने को तैयार था। कंसंट्रेशन कैंप्स और नाजी, नाजियों के द्वारा किए गए विभत्स जो कार्य किए गए, उसे विश्व इतिहास बखूबी जानता है। मार्क ब्लॉक इतने प्रसिद्ध जो इतिहासकार थे, उन्हें हिटलर की फौज ने, नाजी फौज ने उन्हें 1944 में गोली से मार डाला, गोली से उड़ा दिया। इस प्रकार इस प्रसिद्ध विद्वान का जब अंत होता है तो दुर्भाग्य से उनके द्वारा किया गया बहुत सारा रिसर्च का काम अधूरा रह जाता है। अन्यथा काफ़ी कुछ और गहराई से हमें तत्कालीन सामंतवादी समाज के बारे में जानकारी मिल सकती थी। लेकिन जो भी जानकारी उन्होंने इकट्ठी की है, उसके अनुसार ये बात स्पष्ट है कि उन्होंने इतिहास को मानवीय अध्ययन के रूप में परिभाषित किया है। ये उस वर्ग के विद्वान थे जिनका कथन था कि इतिहास की विषय वस्तु राजनीतिक इतिहास, अंतर्राष्ट्रीय संबंध महान व्यक्तियों का नहीं है। मानव इतिहास को गढ़ने पर ज़्यादा ज़ोर दिया। जन समूह को, जन समूहों के इतिहास पर उनका ज़्यादा ज़ोर रहा। जन समूहों के व्यवहार को समझ, समझने, समझाने पर उन्होंने खास बल दिया। 900 से 1300 के बीच फ्रांसीसी समाज के जो सामाजिक संबंध थे और जो वर्गीकरण था, समाज का वर्गीकरण, जो भूमि व्यवस्था थी, उस काल की जो संस्कृति थी, उसका बहुत ही डिटेल्ड विवरण, असाधारण विवरण ब्लॉक ने अपनी पुस्तक में दिया है, जिसका नाम है सामंती समाज।
सामंती समाज क्या है, इसका अध्ययन हम आगे करेंगे। सामंत शब्द का क्या अर्थ है? वैसे फ़िलहाल हम समझ लें कि सामंतवाद जो है, ये एक ऐसी व्यवस्था है जिसके केंद्र में भूमि से जुड़े हुए लोग रहते हैं। ऐसी सामाजिक व्यवस्था, ऐसी राजनीतिक व्यवस्था जिसके केंद्र में भूमि है। सामंतवाद की शुरुआत यूरोप में पांचवी सदी में होती है, लेकिन पूरी तरह से इसका विकास होते होते लगभग नौवीं सदी आ जाती है। और चौदहवीं, पंद्रहवीं सदी आते आते ये पतन की ओर जाने लगता है। लेकिन काफ़ी लंबे समय तक उसके बाद भी रहता है, लेकिन इसके हम गिरावट देखने लगते हैं। और यही गिरावट का जो काल है, अर्थात चौदहवीं, पंद्रहवीं, सोलहवीं सदी, ये काल आगे हम समझेंगे एक तरीके से आधुनिक यूरोप या आधुनिक विश्व के आने की ओर इशारा करता है, इंगित करता है। तो मार्क ब्लॉक का योगदान इस संदर्भ में हमें नहीं भूलना चाहिए कि उन्होंने उस काल के अध्ययन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो काल दोनों कालों के बीच में मध्यकाल और आधुनिक काल के बीच में संधि काल के रूप में जाना जाता है। मध्यकाल अर्थात लगभग हम तेरहवीं शताब्दी तक ले लें, आधुनिक काल की शुरुआत हम सत्रहवीं शताब्दी से लेते हैं तो ये जो बीच का जो काल है, पीरियड है, वह संधि काल कहलाता है। बाद में इसके बारे में फिर ज़िक्र होगा।